नमस्कार स्वागत है आपका आमारे यूटूब चैनल विनाय कुकिंग एंड क्राफ्ट में आज मैं फिर आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक नया वीडियो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी जेंट्स पैजामे का वीडियो ये आप बहुत ही आसान तरीके से पैजामे को बना सकते हैं यहाँ पे मैंने पैजामे को बना लिया है आज मैं इसका पूरा वीडियो आपके साथ शेयर करती हूँ हमारे पूरे पैजामे की लंबाई बनके 49 इंच रेडि होगी आसन अमारा 14 इंच का होगा मुहरी हमारी 16 इंच चोड़ी रहेगी और कमर के चोड़ाई 30 इंच होगी यहाँ पे मैंने कपड़े को बीच से मोड दिया है यह 14 कपड़ा हो चुका है और इसकी चोड़ाई हमने यहाँ पे ये हमारा पूरा 31 इंच चौड़ा कपड़ा है जिसे मैंने बीच से मोड़ दिया है मतलब ये साड़े 15 इंच है इसकी चौड़ाई चौभरे कपड़े की पूरा नीचे तक और लंबाई हमारे पैजामे की पूरा फूल हमने रखा है हमें 49 इंच का पैजामा तयार करना है तो हमारे कपड़े की लंबाई 40 इंच है और इसमें मैं कमर पे नाडा डालने के लिए अलग से पट्टी लगाऊंगी साथी नीचे मोडने के लिए भी मैं अलग से पट्टी लगाऊंगी हमारा ये जो साइड से कपड़ा बचेगा इससे हम उपर नीचे के लिए पट्टी और मियानी को काट लेंगे मैंने ये वीडियो बहुत ही कम कपड़े में पैजामा तयार करके आपके साथ शेयर किया है हमने मात्र दो मीटर कपड़े में बहुत ही बढ़िया, सिंपल, आसान जेंट्स पैजामा सिलके तयार किया है तो चलिए इसकी कटिंग शुरू करते हैं सबसे पहले मैं यहां से हमारा आसन बनने के बाद 14 इंच का होगा तो मैं यहां से उपर मैंने आदा इंच छोड़ दिया है क्योंकि यह हम जो उपर पटी लगाएंगे नाडा डालने के लिए उसमें सिलाई में चला जाएगा तो अब यहां से हम यह 15 इंच पे निशान लगाया हमने नीचे सिलाई में भी जाएगा और हम यहां पे मियानी भी लगाएंगे तो उसमें भी हमारी सिलाई में कपड़ा जाएगा इसलिए मैंने 15 इंच पे निशान लगाया है ये बनने के बाद बिल्कुल परफेक्ट 14 इंच पे आ जाएगा और यहां नीचे की ओर हमारे मोहरी की चोडाई 16 इंच रहेगी तो ये हम मतलब 8 इंच हुआ और आधा इंच सिलाई में जाएगा इसलिए हमें आपे 8 इंच पे या आप 9 इंच पे निशान लगा सकते हो आप देखिए हमने आपे 8 इंच पे निशान लगाया है आधा इंच सिलाई में जला जाएगा फिर हमारी मोहरी बिल्कुल 8 इंच की बन के तयार होगी अगर आप 9 इंच पे निशान लगाते हो तो आप अंदर 1-1 इंच कपड़े को दबाओ तब जाके 8 इंच की मोहरी तयार होगी हमने ये जो मोहरी के लिए निशान लगाया है इस निशान से और उपर आसन वाले भाग के जो हमने निशान लगाया है इन दोनों को आपस में तिर्चे मिलाते हुए निशान लगा लेंगे और यहाँ पे हमने ये तिर्चे में निशान लगा लिया है अब बिल्कुल इसी निशान पे हम कपड़े को काड़ देंगे आसन वाले जगा पे हम इसको हलका सा गोलाई में कर देंगे और फिर इसे हम काट लेते हैं हमने यहाँ पे पैजामा को कट कर लिया है पैजामा के ये दोनों पल्ले है अब हम इसके लिए मियानी काट लेते हैं हमने बचे हुए कपड़े को लिया है ये डबल है कपड़ा हमारा हमें 9 इंच का मियानी लगाना है तो यहाँ से मैंने यहाँ तक हमारा 9 इंच हो रहा है यहाँ पे निशान लगाया है और यहाँ से भी यह 9 इंच यहाँ पे हो रहा है और यहाँ से भी ऐसे हम हलका सा तरचे में कट लेंगे और यह हमारी मियानी कट चुकी है 9 इंच की मियानी हमने काट ली है अब हम कमर में लगाने के लिए पटी नाडा डालने के लिए उसके लिए कपड़ा काटेंगे बचे हुए कपड़े को हमने यहाँ पे लिया है इसे हमने बीच से डबल किया है यह हमारा 31 इंच हमने पूरा लिया है क्योंकि हमारा कमर पूरा कपड़ा 31 इंच का था तो इसलिए हमने 31 इंच का डबल कपड़ा ले लिया है अब हम यह 3 इंच पे पूरा बराबर में इस और आधा इंच नीचे की और जो हम नेफे को मोड़ेंगे उसमें चला जाएगा हमारा अंदर की और तो एक इंच तो ऐसे ही चला गया उसके बाद बच्चा हमारा दो इंच तो दो इंच हमारा नाड़ा वाला भाग आ जाएगा नाड़े वाले भाग को ज़्यादा पतला नहीं रखना चाहिए कभी कभी नाड़ा अंदर जब घुश जाता है तो उसे निकालने में ज़्यादा दिक्कत होता है इसलिए हमने यहाँ पे दो इंच हमारा बन के दो इंच का नेफा तयार होगा तो हम यहाँ पे तीन इंच से निशान लगा लेते हैं और हमने यहाँ पे तीन इंच पे निशान लगा लिया है यहां तक हमारा 31 इंच हम इस कपड़े को काट लेए अब हम इस पट्टी को बीच से अलग कर देंगे मतलब हमें दो पल्लों में पट्टी चाहिए क्यूंकि हमारे पैजामे में आगे और प बचया नीचे मोहरी के लिए कपड़ा तो चलिए हम उसे काट लेते हैं यहाँ पे हमने बचय हुए कपड़े को लिया है और यहाँ पे मैंने यह बराबर में यह हमारी पट्टी की तरह कपड़ा निकला हुआ है तो हम इतना इतना नीचे से छोड़ दिये हैं ताकि हम इसका नाडा बना लेंगे और उपर से हमने ये दो इंच का कपड़ा काट लेंगे ना है हमें यहां तक हमारा 17 इंच है क्योंकि हमारी मुहरी जो है वो 16 इंच की है तो हमने 17 इंच का पट्टी ले लेंगे और फिर उसमें लगा देंगे तो इसे हम काट लेते हैं ऐसे हम हमारे पास ये भी जो बचा कपड़ा है इसमें से भी ऐसे ही एक पट्टी निकाल लेंगे हमने यहाँ पे 2-2 17 इंच की पट्टियां काट ली है इसे हम मोहरी पे लगाएंगे बाकी हमारे पास ये कुछ और भी कपड़े बचे हुए थे इससे हमने पत्ली पत्ली पत्टियां काट ली है इन्हें आपस में जोड़ देंगे और नाड़ा तयार हो जाएगा सबसे पहले हम जो नाड़ा के लिए पट्टियां काटे थे इन्हें आपस में जोड लेते हैं पट्टियों को हमने आपस में जोड लिया है अब चलिए सबसे पहले हम पैजामे को सिलना शुरू करते हैं सबसे पहले हम पैजामे में मियानी लगा लेंगे मियानी को हमने ये जो आसन ये जो हमने गोल यहां से कट किया है यहां से उपर तक लगाएंगे अब ऐसे ही हम दूसरे पल्ले में भी इस मियानी को जोड लेते हैं हमने यहां पे दो पल्लों में मियानी को लगा दिया है और यह उपर का भाग है इसे हम पूरा उपर तक सिलाई नहीं करेंगे हमें पहले यहाँ पर पट्टियों को लगाना है जिने हमें नाडा डालना है तो सबसे पहले हम इस पल्ले में उस पट्टी को जोड लेते हैं पट्टी हम बाहर से अंदर की और जोडेंगे और यहां पे हमने पट्टी को जोड लिया है हमारा यह उल्टा साइड है यहां पे हम इस कपड़े को ऐसे करके मोडते हुए इस पे सिलाई चला लेंगे हमने दोनों पल्लों में पट्टियों को जोड लिया है और अंदर की और ये खुले भाग को मोडते हुए कपड़े के उस पे भी एक सिलाई चला दी है जिससे ये मजबूत भी हो गया और अच्छा भी लगेगा देखने में आप सीधे साइड से देखिए ये पट्टि हमारी किती अच्छी लग रही है बिल्कुल ऐसे हमने दोनों पल्लों में कर लिया है हमने यहाँ पे मियानी को जोड लिया है और इस भाग को भी पूरा उपर तक सिलाई कर दिया है पूरा उपर तक नहीं हम यहाँ तक इस भाग को खुला रहने देंगे और फिर इसे बीच से ऐसे फैलाते हुए इस कपड़े को अंदर की तरफ मोड़ते हुए सिलाई लगा लेंगे और हम यहाँ पे ऐसे मोड़ते हुए बीच से इस पे निशान लगा लेंगे और इस पर सिलाई चला देंगे ऐसे ही हम इधर भी कर लेंगे और अब हम इस पर सिलाई चला देंगे और हमारा नेफा बनके तैयार हो जाएगा एक तरफ का नाडा वाला भाग हमने कंप्लीट कर लिया है अब हम ये दूसरे तरब भी बिल्कुल ऐसा ही सिलाई लगा लेंगे नाडा वाला भाग बनके रेडी हो चुका है और हमने यहाँ पे आठ हिंच पे निशान लगा लिया है अब हम पूरा किनारे किनारे सिलाई लगा लेंगे और फिर नीचे सबसे पहले हम नीचे कपड़ा जोड लेते हैं अंदर मोडने के लिए उसके बाद हम ये सिलाई लगाएंगे और हम यहाँ पे नीचे से आठ हिंच हमने यहाँ पे निशान लगा लिया है और यह हम पूरा सिलाई लगा लेंगे पूरे पैजामे पे हमने बगल से सिलाई लगा दिया है अब हम बीच से यह जो हमने मोडने के लिए कपड़ा जोड़ा था यहां से इसको हम अंदर की और अच्छे से दबाते हुए इसको मोडेंगे और फिर इस पे बराबर से सिलाई लगा लेंगे और हमारा पैजामा बिल्कूल सिल्के रेडी हो चुका है अब बस हम इसमे नाड़ा डालेंगे तो हमने यहाँ पे जो पट्टियां जोड के रखी थी इसका हम नाड़ा बना लेते हैं हमने यहाँ पे नाड़ा भी सिल्के तयार कर लिया है अब हम इसे पीन की साहता से पैजामे में डाल लेंगे हमने पैजामे में नाडे को डाल दिया है और नाडे को आपस में हमने बीच से पाच्छे सिलाई लगा के अच्छे से जोड भी लिया है जिससे इसकी मजबूती बनी रहे और ये हमारा पैजामा बनके बिल्कुल तयार है और ये पैजामा बनके बिल्कुल रेडी है आप इस पे प्रेस कर दे हलका सा ताकि ये जितनी भी सिलाईयां है ये अच्छे से बैठ जाए फिर ये दिखने में और भी अच्छा लगेगा तो कैसी थी आज की हमारी ये ट्रिक पैजामा बनाने की कैसी लगी आपको जरूर बताईएगा साथी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ये भी बताईएगा कि हमने ये जो पैजामा बनाया है यह कैसा बना है और आप भी ऐसे पैजा में बिलकुल आसानी से बिलकुल कम कपड़े में बना सकते हैं तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया अगर आपने अब तक हमारे चैनल विनाय कुकिंग एंड क्राफ्ट को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही हम आपके लिए उपयोगी वीडियो और भी अपलोड करते रहें होंगे थैंक यू